नमस्कार, आपका स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, कक्षा बारह में सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आने वाला एक विषय है इतिहास। और मैं आपसे बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि ये उसका अध्याय सात है, क्योंकि ये अध्याय तो है ही, लेकिन इसमें हम जो बात करेंगे ना वो विजयनगर के विषय में करने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि शीर्षक में लिखा है विषय सात, है ना। तो मैं आपको बता दूं कि हम दो सौ सालों की बात करने वाले हैं। दो सौ सालों तक के ये राज्य जो है अपने पूरे अस्तित्व में था। पूरे अस्तित्व का मतलब क्या है कि यहाँ पर बहुत सारी विजय की गाथाएं जो हैं हमें देखने को मिलने वाली है, अलग-अलग राजाओं के द्वारा अलग-अलग क्षेत्रों में। जैसे कि इसके बाद ठीक बाद अगले पृष्ठ पर हम हम्पी के बारे में पढ़ेंगे, है ना। तो ये जो अध्याय है ना, ये बहुत ही रोचक होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं सफ़र को, और सबसे पहले बात करते हैं कि इस अध्याय में हम मुख्य रूप से कौन-कौन सी बातें करने वाले हैं जो इस इंट्रोडक्शन में हमें दिया हुआ है। सबसे पहली लाइन में तो हमें यही बताया है कि जो विजयनगर है वो विजय का शहर है। यहाँ पर बहुत सारी जीत की कहानियाँ जो है वो इसमें जुड़ी हुई है, इसके साक्ष्य हमें मिलते हैं, मिले हैं। एक शहर और एक साम्राज्य दोनों के लिए प्रयुक्त किया जाता है ये नाम विजयनगर, आप ये बात को याद रखिएगा। विजयनगर का मतलब विजयनगर साम्राज्य से भी है और उस शहर से भी है जिसकी हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा इस साम्राज्य की स्थापना के बारे में हमें बताया है कि चौदहवीं शताब्दी में जो है इस साम्राज्य की स्थापना की थी। ये अपने चरम उत्कर्ष पर था उस समय। उत्तर में कृष्णा नदी से लेकर प्रायद्वीप के सुदूर दक्षिण तक फैला हुआ था ये। और आप जानते ही हैं दोआब का मतलब क्या होता है, है ना। दो नदियों के बीच के क्षेत्र को दोआब कहते हैं, है ना। और मैं आपको बता दूं कि इसकी जो यहाँ पर बात आई है कि इस साम्राज्य की स्थापना चौदहवीं शताब्दी में की गई थी, तो चौदहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। ये पांच भाइयों में, मतलब दो भाई थे, पांच भाई थे टोटल, ठीक है, याद रखिएगा आप। पंद्रह सौ पैंसठ में इस पर आक्रमण करके इसे लूटा गया, और यानी सोलहवीं शताब्दी में, और बाद में ये उजड़ गया। हालांकि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दियों तक के ये पूरी तरह से विनष्ट हो गया था दोस्तों। सोचिए, चौदहवीं से लेके सोलहवीं शताब्दी तक के ये अपने चरम पर था, और उसके ठीक बाद की दो, दो शताब्दियों में ये पूरी तरह से क्या हो गया था, खत्म हो गया था, नष्ट हो गया था। लेकिन फिर भी कृष्णा और तुंगभद्रा दोआब क्षेत्र जो है, कृष्णा और तुंगभद्रा नदी है ना, आप जब मैं कहता हूँ कृष्णा और तुंगभद्रा तो आपको याद आ जाता है ना वो नक्शा जिसमें आप कृष्णा और तुंगभद्रा नदी को देख पा रहे हैं दक्षिण भारत में, ठीक है। अब समझिएगा, उन्होंने इसे हम्पी के नाम से जो है याद रखा। दोआब क्षेत्र में जो निवासी थे ना, उनकी स्मृतियों में जीवित रहा था, और उन्होंने कौन से नाम से इसे याद रखा था विजयनगर को, हम्पी के नाम से। इस नाम का जो आविर्भाव है हम्पी, ये कैसे पड़ा, तो यहाँ की एक स्थानीय मातृदेवी है जिनका नाम है पंपा देवी, है ना। तो इनका जो पहला नाम है ना पंपा, उसके नाम से जो है ये हम्पी नाम जो है ये आया है। और ये मौखिक परंपराओं के साथ साथ पुरातात्विक खोजों, स्थापत्य के नमूनों, अभिलेखों और दस्तावेज़ों ने विजयनगर साम्राज्य को फिर से खोजने में विद्वानों की बड़ी क्या की है, सहायता की है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हम्पी की खोज की। तो भाई हम्पी के जो भग्नावशेष हैं ये 1800 ईस्वी में एक अभियंता, अभियंता का मतलब होता है इंजीनियर, याद रखेंगे ना आप, तो और एक अभियंता और अभियंता के साथ पुराविद कर्नल कॉलिन मैकेंजी के द्वारा प्रकाश में ये लाए गए थे। मैकेंजी कौन थे? वो ईस्ट इंडिया कंपनी में कार्यरत थे उस समय और इस स्थान का पहला जो सर्वेक्षण मानचित्र है वो उन्होंने ही तैयार किया था। मैं आपको यहाँ पर ये बता देना चाहता हूँ कि मैकेंजी के द्वारा जो शुरुआती जानकारियाँ मिली ना, वो यहाँ पर विरूपाक्ष मंदिर और पंपा देवी का जो पूजा स्थल है, यहाँ पे जो पूजा पाठ करने वाले पंडित थे, पुरोहित थे, उनकी स्मृतियों पर आधारित थी। यानी जितना उनको याद था, जो कथाएं और कहानियाँ उनने सुनी थी, उस पर आधारित ये जानकारी थी जो मैकेंजी ने, आप कह लीजिए कि एकत्रित की थी। फिर कालांतर में आगे चल के 1800 के बाद में 1856 में क्या हुआ, जो छाया चित्रकार कहलाते हैं ना, उन्होंने क्या किया, यहाँ के भवन में जो चित्र थे उनको संकलित किया और जो शोधकर्ता थे, जो रिसर्चर्स कह लीजिए आप, उन्होंने उनका अध्ययन फिर बाद में किया। 1836 का जो समय था ना, यानी 1856 से 20 साल पहले का, उस समय ही जो अभिलेख करता थे, यानी अभिलेखों को आप कह लीजिए संकलित करने वाले, है ना, उन्होंने क्या किया यहाँ पर और हम्पी के जो अन्य मंदिर थे, कई दर्जन अभिलेखों को उन्होंने वहाँ पर एकत्रित, उनका संकलन किया, उन्हें इकट्ठा किया और वो शुरू कर दिया इकट्ठा करना। और ये शहर और साम्राज्य के इतिहास के पुनर्निर्माण के प्रयास में क्या हुआ, इतिहासकारों ने इन स्रोतों का जो विदेशी यात्रियों के वृत्तांत थे ना उस समय के, उससे उसको उसका मैच किया, है ना, मेल कराया। तेलुगु, कन्नड़, तमिल और संस्कृत में लिखे गए साहित्य से भी इसका मिलान किया। भाई आखिर जो इतिहासकार हैं, जो पुराविद हैं, जो पुरातत्वविद हैं, जो अभिलेखकार हैं, इनको क्या करना चाहिए? यही सब तो ये करते हैं, इन्हीं की यही तो प्रोसेस है इतिहास हमारे सामने रखने की। ऐसा नहीं कि कुछ भी मिला, कोई भी कहानी मन में गढ़ी और हमारे सामने प्रस्तुत कर दी। पूरे साक्ष्यों के साथ में जो है उसका मिलान किया जाता है, जब तक के कि वो जो सत्य था ना उस समय, उसके बिल्कुल आसपास नहीं लगने लगती, कहानी हमारी किताब में नहीं छपती। ठीक है, अब देखिए, मैंने अभी आपको मैकेंजी के बारे में बताया था ना, 1800 में इन्होंने जो है पुरोहितों के द्वारा, जो हम्पी था वहाँ के पुरोहितों के द्वारा और विरूपाक्ष मंदिर अभी मैंने जिक्र किया था आपके सामने, उनके पुरोहितों के द्वारा जो है जानकारियाँ एकत्रित की थी। सत्रह सौ चौवन ईस्वी में जन्मे थे ये कॉलिन मैकेंजी और ये एक अभियंता थे, सर्वेक्षक थे और एक मानचित्रकार के रूप में इन्होंने प्रसिद्धि हासिल की थी। <clears throat> देखिए 1815 में ना इन्हें भारत का पहला सर्वेयर, सर्वे समझते हैं ना क्या होता है, सर्वेयर जनरल बनाया गया और 1821 में इनकी मृत्यु तक के वे इस पद पर बने रहे थे। ठीक है ना। और भारत के अतीत को बेहतर ढंग से समझने और उपनिवेश के प्रशासन को आसान बनाने के लिए क्या किया मैकेंजी ने, इतिहास से संबंधित जो स्थानीय परंपराएं थी ना उस समय, स्थानीय परंपराएं का मतलब क्या होता है, कई बार हमारा दिमाग हमसे कहता है कि अरे ये तो पता है हमें शब्द, लेकिन पता नहीं होता, थोड़ा रुक के उससे पूछने का प्रयास करें कि क्या भाई सही में जानते हो। यानी स्थान स्थान पर जो परंपराओं का चलन सदियों से चला आ रहा है बुजुर्गों के द्वारा, है ना, पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ता है, स्थानीय परंपराएं कहलाती हैं, ठीक है ना। तो स्थानीय परंपराओं का संकलन और ऐतिहासिक स्थलों का सर्वेक्षण करना इन्होंने आरंभ किया। और ये क्या कहते हैं फिर, मैकेंजी का कहना है कि जो ब्रिटिश प्रशासन है ना, इसके सुप्रभाव में आने से पहले, सोचिए अपने ही शासन के प्रभाव को सुप्रभाव बता रहे हैं, ठीक है ना। अब सुप्रभाव था कि दुष्प्रभाव था ये तो हम भली भांति जानते ही हैं, है ना। तो ब्रिटिश प्रशासन के सुप्रभाव में आने से पहले दक्षिण भारत खराब प्रबंधन की दुर्गति से लंबे समय तक जूझता रहा और विजयनगर के अध्ययन से मैकेंजी को यह विश्वास हो गया कि कंपनी स्थानीय लोगों को अलग-अलग कबीलों, जो इस समय भी जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा थे, उनको अब भी प्रभावित करने वाले इनमें से कई संस्थाओं, कानूनों, रीति रिवाजों के विषय में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां हासिल कर सकती थी। यानी कंपनी के द्वारा ऐसा कह, कहा जा रहा है कंपनी के विषय में कि कंपनी जो है, जो जिस जो बंटवारा किया कंपनी ने, उसके आधार पर अभी भी कई सारी जानकारियाँ जो है ये एकत्रित कर सकती थी। मैकेंजी का ये चित्र आप देख सकते हैं और यहाँ पे ये बताया है कि मैकेंजी और उनके सहायक है ये चित्रकार थॉमस हिकी द्वारा बनाया गया तेल चित्र है ना, ऑयल पेंटिंग का एक अज्ञात चित्रकार द्वारा बनाया गया प्रतिरूप है। लगभग ये 1825 ईस्वी का है। और मैं आपको बता दूं कि 1800 अभी हमने पढ़ा था ना मैकेंजी के बारे में, 21 में इनकी मृत्यु हो गई थी, है ना। और Royal Asiatic Society of Britain and Ireland के संकलन से ये जुड़ा हुआ है। मैकेंजी के बाईं ओर जो दूरबीन थामे है वो उनका चपरासी है, और चपरासी जिसका नाम है स्नाजी, है ना, ये वाला जो दूरबीन है दाईं ओर, ठीक है। और इसके बाद में ये लिखा है कि दाईं ओर उनके ब्राह्मण सहायक है एक जैन पंडित, और उनके पीछे तेलुगु ब्राह्मण कावलेरी वेंतक लक्ष्मैया है, ठीक है। फिलहाल अब बात करते हैं राय, नायक और सुल्तान की। ये क्या है? ऐसा नहीं लगता कि कुछ उपाधियां हैं। चलिए पढ़ते हैं। परंपरा और अभिलेखीय साक्ष्यों के अनुसार यहाँ पर यह बताया है दोस्तों कि जो विजयनगर साम्राज्य है ना, इसकी स्थापना किसने की थी, मैंने आपको भी बताया था 1336 में, यानी चौदहवीं शताब्दी की शुरुआत में कह लीजिए, हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने इसकी स्थापना की थी। और ये जो साम्राज्य है ना, इसकी अस्थिर सीमाएं, सीमाएं कैसी हैं, अस्थिर है, स्थिर नहीं थी। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, मैं हाईलाइट करता हूँ। अलग अलग भाषाएं बोलने वाले और अलग अलग धार्मिक परंपराओं को मानने वाले उस समय यहाँ पे लोग रहा करते थे। और उत्तरी सीमाओं पर ना विजयनगर के जो शासक थे उन्होंने क्या किया, अपने समकालीन राजा, यानी उस समय जो राजा महाराजा उनके आसपास थे, जिनमें किनका नाम आता है, दक्कन के सुल्तान और उड़ीसा के गजपति शासक शामिल थे। अब मैं आपको बता दूं इनको गजपति क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये ना हाथियों की सेना में चलते थे। ऐसा माना जाता था कि इनके पास हाथियों की जो है बड़ी शक्तिशाली सेना है, इसलिए गजपति कहलाते थे, है ना। तो उड़ीसा के गजपति शासक शामिल थे। उर्वर नदी घाटियों और लाभकारी विदेशी व्यापार से उत्पन्न संपदा पर अधिकार के लिए इन्होंने संघर्ष किया। इसके साथ ही राज्यों के बीच संपर्क में संपर्क से क्या हुआ, विचारों का आदान प्रदान। अब देखिए क्या होता है ना कि दो पड़ोसी राज्यों की जो सीमाएं रहती हैं उसके द्वारा विचारों का, बोली का, परंपराओं का, खान पान की विधियों का, इन सब का आदान प्रदान तो होता ही है, आप जानते हैं। इसके अलावा स्थापत्य कला आदि का भी होता है। तो विशेष रूप से स्थापत्य के क्षेत्र में होने लगा आदान प्रदान और विजयनगर के शासकों ने अवधारणाओं यानी कंसेप्ट्स और भवन निर्माण की तकनीकों को ग्रहण किया, जिन्हें उन्होंने आगे और विकसित किया। याद रखिए ये अपने चरम उत्कर्ष पे था ना 200 सालों में, यानी 14वीं से 16वीं शताब्दी तक के, तो ठीक है। इस साम्राज्य के कई भागों ने पहले शक्तिशाली राज्यों जैसे तमिलनाडु में चोलों और कर्नाटक में होयसालों के राज्य का क्या किया, विकास देखा था। और इन क्षेत्रों के शासक वर्ग जो हैं इन्होंने विशाल मंदिरों जैसे थंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर, आप जानते हैं कि कक्षा सात में आपने इसके बारे में देखा था, एक झलक इसकी, है ना, ठीक है। तो ये थंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर है, बेलूर के चन्नकेशव मंदिर को संरक्षण भी प्रदान किया। और विजयनगर के शासकों जो अपने आप को क्या कहते थे, राय कहते थे, ने इन परंपराओं को आगे बढ़ाया। और जैसा कि हम अभी देखने वाले हैं साथियों कि उन्होंने नई ऊंचाइयों तक इसे पहुंचाया। अब देखिए मैंने जो आपको बात बताई वो यहाँ पे लिखी है, हाथी घोड़े और लोग। गजपति का शाब्दिक अर्थ होता है हाथियों का स्वामी, और 15वीं शताब्दी में उड़ीसा के एक शक्तिशाली शासक वंश का यही नाम था। और विजयनगर की लोक प्रचलित परंपराओं में ना दक्कन के सुल्तानों को क्या कहा जाता था, अश्वपति या घोड़ों के स्वामी, और रायों को कहा जाता था नरपति। याद है ना, अब भी हमने क्या पढ़ा, अब भी हमने यह पढ़ा कि विजयनगर के शासक जो अपने आप को क्या कहते थे, राय कहते थे, यानी नरपति कहते थे, लोगों के स्वामी कहते थे, ठीक है ना। तो उन्होंने ही क्या किया, इसे ऊंचाइयों तक, नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया था इन परंपराओं को, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों शासक और व्यापारी वर्ग की। इस पैराग्राफ में क्या-क्या दिया है ध्यान से समझिएगा। इसमें हमें यह बताया है कि चूंकि दोस्तों ये जो समय था ना, इस समय क्या हुआ, 14वीं 16वीं शताब्दी के बीच का समय मान लीजिए कि जो युद्ध कला थी, युद्ध कला समझते हैं ना आप, युद्ध कर, करने का कौशल प्रभावशाली अश्वसेना पर आधारित होती थी, यानी घोड़ों से युद्ध लड़ा जाता था। इसीलिए जो प्रतिस्पर्धी राज्य थे, जो उनकी टक्कर में थे, है ना, उनके लिए अरब और मध्य एशिया से घोड़ों का आयात बहुत महत्वपूर्ण हो गया था। और मैं आपको बता दूं, ये जो अरब के लोग हैं ना, जो घोड़ों का व्यापार करते थे, ये बहुत ही अच्छी खासी और मोटी रकम वसूला करते थे। इसके बदले में ये व्यापार आरंभिक चरणों में अरब व्यापारियों द्वारा नियंत्रित था, याद रखिए। और व्यापारियों के स्थानीय समूह, जिन्हें कुदिरई चेट्टी या घोड़ों के व्यापारी कहा जाता था, वो इन सारे विनिमयों में भाग लिया करते थे। मैं आपको बता दूं कि आगे चल के इसमें हम कृष्णदेव राय के बारे में भी शायद पढ़ेंगे अध्याय में। तो कृष्णदेव राय के समय में भी क्या हुआ कि धन का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो घोड़ों की खरीदी में ही खर्च हो गया था, ठीक है।
अब समझिए, ये पुर्तगाली थे जो उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर आए और व्यापारिक और सामरिक केंद्र स्थापित करने का प्रयास ये करने लगे। इनकी बेहतर सामरिक सामरिक तकनीक और विशेष रूप से बंदूकों के जो प्रयोग थे, उसने क्या किया, इस समय की उलझी हुई राजनीति में एक महत्वपूर्ण शक्ति बनकर उभरने की सहायता, उभरने में इनकी सहायता की। दोस्तों, विजयनगर भी किस चीज़ के लिए, मसालों के लिए, वस्त्रों के लिए और रत्नों के लिए, अपने बाज़ारों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था और ऐसे शहरों के लिए व्यापार जो था ना, वो एक प्रतिष्ठा का मानक माना जाता था कि अरे यहाँ पे तो इतना ज़्यादा उन्नत व्यापार है। और यहाँ की समृद्ध जो जनता थी ना, वो क्या थी, महंगी विदेशी वस्तुओं की मांग करती थी और विशेष रूप से रत्नों और आभूषणों की। दूसरी ओर व्यापार से प्राप्त जो राजस्व था वो राज्य की समृद्धि में महत्वपूर्ण योगदान देता था। ठीक है ना, याद रखिए ना, मैंने कहा था ये चरम चरम पर था आपने। देखिए अब एक शीर्षक आया है, कितना इंटरेस्टिंग शीर्षक दिख रहा है, राज्य का चरम उत्कर्ष तथा पतन, यानी उस वो नष्ट कैसे हुआ इतने चरम उत्कर्ष पर रहने के बाद, ये हमें इसमें पता चलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी है, लेकिन इससे पहले स्रोत दो के द्वारा दी गई जानकारी पढ़ते हैं, राजा और व्यापारी। यहाँ पे हमें यह बताया है कि विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक कौन, कृष्णदेव राय। शासनकाल कौन सा रहा, 1509 से 1529। इनने क्या किया, शासन कला के विषय में ना यहाँ पे लिखा हुआ है, अमुक्तमल्यद नामक तेलुगु भाषा में एक कृति लिखी और व्यापारियों के विषय में उसने उसमें क्या लिखा है, मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान से और कान से सुनिएगा। लिखते हैं कि एक राजा को अपने बंदरगाहों को सुधारना चाहिए और वाणिज्य को इस प्रकार प्रोत्साहित करना चाहिए कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती और अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात किया जा सके। देख रहे हैं ना आप। और उसे प्रबंध करना चाहिए कि उन विदेशी नाविकों जिन्हें तूफानों, बीमारी या थकान के कारण उनके देश में उतरना पड़ता है, उनकी भली भांति देखभाल की जा सके। सुदूर देशों के व्यापारियों जो कि हाथियों और अच्छे घोड़ों का आयात करते हैं, उनको रोज़ बैठक में बुलाकर तोहफे देकर और उचित मुनाफे की स्वीकृति देकर अपने साथ संबद्ध करना चाहिए। ऐसा करने पर वस्तुएं कभी भी तुम्हारे दुश्मनों तक नहीं पहुंचेगी। यानी कि सबसे व्यवहार को और व्यापार को मजबूत करने की बात की जा रही है। अगर आप समझ पा रहे हैं तो भला आप क्यों नहीं समझ पा रहे हैं, है ना, आप तो समझ ही रहे हैं। ठीक है, अब इस पैराग्राफ में जिसका शीर्षक है राज का चरम उत्कर्ष और पतन, देखते हैं क्या दिया है। शुरुआत की गई है कि जो राजनीति है ना, जो पॉलिटिक्स है, इसमें क्या है, जो सत्ता है, जो सत्ता संभाल रहे हैं, उनके जो दावेदार हैं, उनमें शासकीय वंश के सदस्य और सैनिक कमांडर शामिल हैं। यानी सत्ता संभालने वालों में कौन है, सैनिक कमांडर और जो शासक थे उन वंश के सदस्य। पहले राजवंश जो कि संगम वंश कहलाता था, कौन सा, हरिहर बुक्का वाला, 1485 तक नियंत्रण रखा है ना। फिर इसके बाद में, नहीं नहीं शायद मैंने गलत बोल दिया है, आ, नहीं नहीं सही बोला है, ठीक है।
उन्हें सुलुवों ने उखाड़ फेंका, जो सैनिक कमांडर थे और वह 1503 तक सत्ता में रहे। इसके सुलुवों के बाद सुलुवो आए और सुलुवो ने क्या किया, जो संगम वंश था उसको उखाड़ फेंका। फिर इसके बाद में तुलुव आए, उनका उन्होंने स्थान ले लिया। कृष्णदेव राय जो है ना, जो महान शासक थे इस साम्राज्य के सबसे ज़्यादा, वो तुलुव वंश से ही संबद्ध थे। और कृष्णदेव राय के शासन की जो चारित्रिक विशेषता है, विस्तार है, उसका दृढ़ीकरण था यहाँ पर बहुत मजबूती के साथ में, ठीक है ना। और इस काल में, इस समय में तुंगभद्रा और कृष्णा नदियों के बीच का जो क्षेत्र है दोआब, जिसको मैंने बताया था नाम क्या है, मैं हाईलाइट करता हूँ, रायचूर दोआब, वो हासिल किया गया 1512 में। उड़ीसा के शासकों का दमन किया गया 1514 में और बीजापुर के सुल्तानों को बुरी तरह से पराजित किया गया 1520 में। हालांकि दोस्तों यहाँ पर यह बताया है कि राज्य हमेशा सामरिक रूप से तो तैयार रहता था, लेकिन फिर भी अतुलनीय शांति और समृद्धि की स्थितियों में ये फला फूला। कुछ बेहतरीन मंदिर के निर्माण और कई महत्वपूर्ण दक्षिण भारतीय मंदिरों में भव्य गोपुरमों में गोपुरमों को जो है यहाँ पर बताया गया है जोड़ने का श्रेय कृष्णदेव को ही जाता है। अपनी माँ के नाम पर विजयनगर के समीप ही नगलपुरम नामक जो है उपनगर की एक स्थापना भी की थी इन्होंने। विजयनगर के संदर्भ में दोस्तों अगर बात करें ना तो सबसे विस्तृत विवरण कृष्णदेव राय के या उसके तुरंत बाद के कालों से हमें प्राप्त होते हैं। कृष्णदेव की मृत्यु कब हुई? सोलहवीं शताब्दी में पंद्रह सौ उनतीस में। और राजकीय ढांचे में क्या उत्पन्न हो गया? तनाव उत्पन्न हो गया। जो उसके उत्तराधिकारी थे ना, उनको विद्रोह नाय विद्रोही नायकों या सेनापतियों से चुनौती का सामना करना पड़ा। पंद्रह सौ बयालीस तक क्या हुआ? केंद्र पर नियंत्रण एक अन्य राजकीय वंश जिसका नाम क्या है, अराविदु, इसके हाथों में चला गया, जो कि सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक सत्ता पर काबिज रहे, यानी बने रहे। और पहले की ही तरह इस काल में भी विजयनगर शासकों और साथ ही दक्कन सल्तनतों के शासकों के शासकों की महत्वपूर्ण सॉरी शासकों की जो सामरिक महत्वाकांक्षाएं थी उसके चलते समीकरण बदलते रहे, है ना। एक के एक का आना फिर एक का जाना, ये तो लगा ही रहता है। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पे बता दूँ ना, ये जो बीच बीच में युद्ध हुए दो शताब्दी के बीच में, इसमें ना जो बेचारी आम जनता थी जो सीमाओं पर रहती थी, उनका ना बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, जान माल की हानि हुई है। अगर आप विजयनगर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे ना कहीं पर किसी किताब में, तो आपको पता चलेगा कि लाखों की संख्या में जो है इस समय लोग जो है वो मारे गए थे सिर्फ युद्धों के चलते। बाद में इस पर उन्होंने एक सटीक निर्णय भी लिया था। एक साम्राज्य आता है बहमनी साम्राज्य, उससे इसकी हमेशा जो है छत्तीस का आंकड़ा हमें देखने को मिलता है, ठीक है। अंततः दोस्तों ये स्थिति विजयनगर के विरुद्ध दक्कन सल्तनतों के बीच मैत्री समझौतों के रूप में परिणत हुई और पंद्रह सौ पैंसठ में विजयनगर की सेना प्रधानमंत्री रामराय लिखा है यहाँ पे, प्रधानमंत्री रामराय के नेतृत्व में राक्षसी तांगड़ी, जिसे तालीकोटा के नाम से भी जाना जाता है, कि युद्ध में उत्तरी जहाँ से उत्तरी जहाँ से क्या हुआ, उसे बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं द्वारा करारी हार मिली।
दोस्तों, फिर हमें यह भी बताया है कि जो जीतने वाली सेना थी उनने क्या किया, विजयनगर शहर पर धावा बोल दिया और उसे फिर खूब लूटा। कुछ ही वर्षों के भीतर ये शहर पूरी तरह से उजड़ गया। अब क्या था, साम्राज्य का केंद्र पूर्व की ओर स्थानांतरित हो गया, जहां अराविदु राजवंश ने पेनुकोंडा से और बाद में चंद्रगिरी यानी तिरुपति के समीप है, वहाँ से शासन जो है वो इन्होंने किया। ये देखिए नक्शे में सारे नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं जिनका जिक्र अभी पैराग्राफ में आया था और आगे आएगा। ये देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये कृष्णा है और ये तुंगभद्रा, इसके बीच का ये दोआब जो है ना, इसमें आप ये विजयनगर को देख सकते हैं, देख पा रहे हैं, ये है बीजापुर। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, हालांकि विजयनगर शहर के विध्वंस के लिए ना सुल्तानों की सेनाएं जो थी वो ही उत्तरदायी थी, फिर भी सुल्तानों और रायों के संबंध में धार्मिक भिन्नताएं होने पर भी हमेशा अपरिहार्य रूप से शत्रुतापूर्ण ये नहीं रहते थे, क्योंकि वो जो इतना बड़ा विध्वंस मैंने आपको बताया था ना जो इस समय हुआ था, उसके चलते इन्होंने फिर बाद में समझौता कर लिया था, लेकिन फिर भी वो टिका नहीं रहा दो आपके चलते। ठीक है, मैं बताता हूँ कैसे। कृष्णदेव राय ने क्या किया, सल्तनतों में सत्ता के कई दावेदारों का समर्थन किया, यवन राज्य की स्थापना करने वाला विरुद्ध धारण करके गौरव महसूस किया। इसी प्रकार दोस्तों बीजापुर के सुल्तान ने कृष्णदेव राय की मृत्यु के पश्चात विजयनगर में उत्तराधिकार के विवाद को सुलझाने के लिए हस्तक्षेप भी किया। और हमें यह भी बताया है कि वास्तविकता में क्या है, जो विजयनगर है ना, विजयनगर के शासक और सल्तनत दोनों ही एक दूसरे के स्थायित्व को निश्चित करने की इच्छुक थी और यह रामराय की जोखिम भरी नीति थी जिसके अनुसार उसने सुल्तान को दूसरे के विरुद्ध करने की कोशिश की दोस्तों, किंतु वे सुल्तान एक हो गए और उन्होंने उसे निर्णायक रूप से पराजित कर दिया। ठीक है, अब बात करते हैं राय तथा नायक की। दोस्तों साम्राज्य में ना शक्ति का जो प्रयोग करने वाले हैं उनमें जो है ना सेना में वो जो है प्रमुख होते थे, जो सामान्यतः किलों पर नियंत्रण रखते थे। आप जानते हैं ना किलों का कितना महत्व था। अगर आपने ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर बने कुछ चलचित्र देखे होंगे तो आप इस बात से भलीभांति परिचित होंगे। ठीक है, जिनके पास समस्त्र, सॉरी सशस्त्र समर्थक हुआ करते थे और ये प्रमुख आम तौर पर ना एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमणशील रहते थे और कई बार तो बसने के लिए उपजाऊ भूमि की तलाश में किसान भी उनका साथ दिया करते थे। दोस्तों ये जो प्रमुख थे ना, इनको क्या कहते थे? नायक कहते थे। राय किन्हें कहते थे? नरपति को, अभी मैंने आपको बताया था, है ना। और मैं आपको ये बता दूं कि आमतौर पर कौन सी भाषा बोलते थे? तेलुगु या कन्नड़ बोलते थे। कई नायकों ने विजयनगर शासक की प्रभुसत्ता के आगे समर्पण किया और अक्सर विद्रोह कर देते थे। दोस्तों बाद में ये जैसे ही राजा की शक्ति थोड़ी कमजोर दिखाई पड़ी, ये विद्रोह कर देते थे और इन्हें सैनिक कार्रवाई के माध्यम से ही वश में किया जा सकता था, दूसरा कोई तरीका उस समय नहीं था।
दोस्तों, अमर नायक प्रणाली विजयनगर साम्राज्य की एक प्रमुख राजनीतिक खोज थी। ऐसा लगता है कि इस प्रणाली के कई तत्व जो है ना, वो दिल्ली सल्तनत की इक्ता प्रणाली से लिए गए थे। इक्ता प्रथा क्या होती है जानते हैं ना आप? इक्तादारी यानी ज़मीन जिसके नाम पे की गई उस ज़मीन का अधिकारी वही हो गया, फिर वही उसमें सारे कर वसूलेगा, ठीक है ना। वो इक्ता कहलाते थे, इक्तादार कहलाते थे जो उसके मालिक होते थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताया है कि अमर नायक सैनिक कमांडर थे जिन्हें राय द्वारा प्रशासन के लिए राज्य क्षेत्र दिए जाते थे, है ना, यानी विजयनगर के शासकों द्वारा, और वो किसानों, शिल्पकर्मियों और व्यापारियों में भू राजस्व और अन्य कर वसूल करते थे, यानी टैक्स। वे राजस्व का कुछ भाग व्यक्तिगत उपयोग के लिए और घोड़ों और हाथियों के निर्धारित दल के रखरखाव के लिए अपने पास रख लेते थे। ऐसे ही तो इक्तादारी में भी होता था। और ये दल दोस्तों विजयनगर शासकों को एक प्रभावी सैनिक शक्ति प्रदान करने में सहायक होते थे। इसकी सहायता से क्या होता था, उन्होंने पूरे दक्षिणी प्रायद्वीप को अपने नियंत्रण में कर लिया था। और ये जो राजस्व होता था ना दोस्तों, इसका कुछ भाग मंदिरों और सिंचाई के साधनों के रखरखाव के लिए भी खर्च किया जाता था। दोस्तों, अमर नायक राजा को ना वर्ष में, साल में एक बार भेंट भेजा करते थे और अपनी स्वामी भक्ति प्रकट करने के लिए राजकीय दरबार में उपहारों के साथ स्वयं उपस्थित भी हुआ करते थे। राजा कभी-कभी उन्हें एक से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित कर देता था और उन पर अपना नियंत्रण दर्शाता था। पर सत्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ, इनमें से कई नायकों ने अपने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए दोस्तों, और इसी कारण केंद्रीय राजकीय ढांचे का क्या हो गया, तेजी के साथ में विघटन हो गया। अब बात करते हैं किसकी, विजयनगर राजधानी और उसके परिप्रदेश। लेकिन उससे पहले ये देखो क्या लिखा है, शहर के विषय में खोज। दोस्तों, विजयनगर के जो राजा थे ना, उनके नायकों के बड़ी संख्या में अभिलेख हमें प्राप्त हुए हैं, खास तौर पे कृष्णदेव राय के समय के, जिनमें मंदिरों को दिए जाने वाले दानों का उल्लेख और महत्वपूर्ण घटनाओं का विवरण है। कई यात्रियों ने क्या किया दोस्तों, शहर की यात्रा की और इसके बारे में लिखा। इनमें सबसे उल्लेखनीय वृत्तांत किसका है, निकोलो दिकांती नामक इतालवी व्यापारी का, है ना, और अब्दुल रज्जाक नामक फारस के राजा के दूत का, और अफानासी निकितन नामक रूस का एक व्यापारी है, जिन सभी ने पंद्रहवीं शताब्दी में क्या किया, शहर की यात्रा की थी, जिस समय ये अपने चरम पे था। और दुआते बारबोसा, डोमिंगो पेस, पुर्तगाल का फर्नावो और फर्नावो नुनीज और जो सभी सोलहवीं शताब्दी में आए थे उनके हैं, ठीक है। अब देखिए उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे, स्रोत में क्या बताया है। पहले देखिए विजयनगर राजधानी और उसके परिप्रदेश। सॉरी, चलिए तो देखिए इसमें बताया है कि अब हम उस समय के सबसे प्रसिद्ध शहरों में से एक विजयनगर की ओर रुख करते हैं और अधिकांश राजधानियों की तरह ही दोस्तों ये भी एक विशिष्ट भौतिक रूपरेखा और स्थापत्य शैली से क्या है, अभिलक्षित है।
देखिए, विशाल फैला हुआ शहर। यह डोमिंगो पेस द्वारा लिखे गए विजयनगर शहर के वर्णन से लिया गया एक उद्धरण है। इसमें डोमिंगो ने क्या लिखा है? इस शहर का परिमाप मैं यह नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि यह एक स्थान से पूरी तरह तो नहीं देखा जा सकता, पर मैं एक पहाड़ पर चढ़ा जहाँ से मैं इसका एक बड़ा भाग देख पाया। मैं इसे पूरी तरह से नहीं देख पाया क्योंकि यह कई पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है। वहाँ से मैंने जो देखा वह मुझे रोम जितना विशाल प्रतीत हुआ और देखने में अत्यंत सुंदर। इसमें पेड़ों के कई उपवन हैं, आवासों के बगीचे हैं तथा पानी की कई नालियाँ जो इसमें आती हैं तथा कई स्थानों पर झीलें हैं। राजा के महल के समीप ही खजूर के पेड़ों का बगीचा और अन्य फल प्रदान करने वाले वृक्ष थे। अब आगे वाला स्रोत भी देख लेते हैं पहले, है ना। हौजों जलाशयों का निर्माण किस प्रकार होता था। दोस्तों, कृष्ण द्वारा, कृष्ण राय, कृष्णदेव राय द्वारा बनाए गए जलाशय के विषय में पेस ने क्या लिखा है? राजा ने एक जलाशय बनवाया दो पहाड़ियों के मुख विवर पर, जिससे दोनों में से किसी पहाड़ी से आने वाला सारा जल वहाँ इकट्ठा हो। इसके अलावा जल 9 मील यानी लगभग 15 किलोमीटर से भी अधिक की दूरी से पाइपों से आता था और जो बाहरी श्रृंखला के निचले हिस्से के साथ साथ बनाए गए थे। यह जल एक झील से लाया जाता है जो छलकाव से खुद एक छोटी नदी में मिलती है। जलाशय में तीन विशाल स्तंभ बने हैं जिन पर खूबसूरती से चित्र उकेरे गए हैं और ये ऊपरी भाग में कुछ पाइपों से जुड़े हुए हैं जिनसे ये अपने बगीचों, धान के खेतों की सिंचाई के पानी लाते हैं। और इस जलाशय को बनाने के लिए, इस जलाशय को बनाने के लिए इस राजा ने एक पूरी पहाड़ी को तोड़वा दिया। जलाशय में मैंने इतने लोगों को कार्य करते देखा कि वहाँ पंद्रह से बीस हज़ार आदमी थे, है ना, बिल्कुल चींटियों की तरह। किसने बताया ये? डोमिंगो पेस ने। अब बात करते हैं जल संपदा की, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा इसमें क्या बताया गया है। दोस्तों, विजयनगर की ना भौगोलिक स्थिति के विषय में सबसे चौंकाने वाला जो तथ्य है वो क्या है कि तुंगभद्रा नदी द्वारा यहाँ पर निर्मित एक प्राकृतिक कुंड है। दोस्तों, ये नदी जो है उत्तर पूर्व दिशा में बहती है। मैंने अभी आपको दोआब दिखाया था ना नक्शे में कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बारे में। आसपास का भूदृश्य जो है वो बहुत ही रमणीय ग्रेनाइट की पहाड़ियों से परिपूर्ण है और शहर के चारों ओर करधनी का निर्माण करती सी प्रतीत होती है और इन पहाड़ियों से ना कई जल धाराएं आकर नदी से मिलती हैं। लगभग सभी धाराओं के साथ साथ बांध बनाकर अलग अलग आकारों के हौज बनाए गए थे यहाँ पे। चूँकि दोस्तों ये प्रायद्वीप के सबसे शुष्क क्षेत्रों में से एक था, इसीलिए पानी का जो संचयन था ना वो इसे शहर तक ले जाने के व्यापक प्रबंध करने के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक था। दोस्तों, ये जो सबसे महत्वपूर्ण हौज है ना, इनमें से एक का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों यानी शुरुआती सालों में हुआ, जिसे आज कमलपुरम जलाशय कहा जाता है। और मैं आपको बता दूं कि इस हौज के पानी से ना केवल आसपास के खेतों को सींचा जाता था, बल्कि इसे ना एक नहर के माध्यम से राजकीय केंद्र तक भी ले जाया गया था। कितनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें इस पैराग्राफ से मिलती है, चूँकि हम जल संपदा के बारे में ही पढ़ रहे हैं, है ना। अब देखिए, दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जो जल संबंधी संरचनाएं हैं ना, उनमें से एक का नाम यहाँ पे दिया है, मैं हाईलाइट कर देता हूँ, नाम है हीरिया नहर। ये आज भी भग्नावशेषों के बीच देखा जा सकता है दोस्तों। इस नहर में क्या है, तुंगभद्रा पर बने बांध से पानी लाया जाता था और इसे धार्मिक केंद्र से शहरी केंद्र को अलग करने वाली घाटी को सिंचित करने में प्रयोग किया जाता था। दोस्तों, शायद इसका निर्माण संगम वंश के राजाओं द्वारा करवाया गया था, जिस वंश से संबद्ध था हरिहर और बुक्का का संभव था। और किलेबंदियाँ और सड़कों की अब हम बात करेंगे जल संपदा देखने के बाद में। इसमें क्या बताया है, इसमें हमें ये बताया है दोस्तों कि इससे पहले कि हम शहर के अलग-अलग भागों का बहुत गहनता के साथ परीक्षण करें, हमें उन विशाल किलेबंदी की दीवारों पर नज़र डालनी चाहिए जिनसे उन्हें घेरा गया था उस समय। दोस्तों, समय था पंद्रहवीं शताब्दी का, चौदह सौ से लेकर चौदह सौ निन्यानवे के बीच की बात हो रही है। इस समय ना जो फारस के शासक थे उनके द्वारा क्या किया गया, जो वर्तमान कोझिकोड है ना, कालीकट, भेजा गया दूत अब्दुल रज्जाक किलेबंदी से बहुत प्रभावित हो गया और उसने दुर्गों की सात पंक्तियों का उल्लेख किया। इनसे न केवल शहरों को बल्कि उसने कृषि में प्रयुक्त यानी खेती में प्रयुक्त आसपास के क्षेत्र जंगलों को भी घेरा गया था। दोस्तों, सबसे बाहरी दीवार शहर के चारों ओर बनी पहाड़ियों को आपस में जोड़ती थी और ये विशाल राजगिरी संरचना थोड़ी सी शुंडाकार थी, समझिए। जोड़ने के लिए किसी भी वस्तु का निर्माण में कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया है और पत्थर के टुकड़े फानाकार थे और जिसके कारण क्या हुआ, वे अपने स्थान पर टिके रहते थे। दीवारों के अंदर का जो भाग है वो मिट्टी और मलबे के मिश्रण से बना हुआ था और वर्गाकार तथा आयताकार बुर्ज बाहर की ओर निकले हुए थे। दोस्तों, इस किलेबंदी का सबसे महत्वपूर्ण बात जो थी ना, वो ये थी कि इसमें जो खेत थे उनको भी घेरा गया था। अब्दुल रज़ाक ने क्या लिखा है कि पहली, दूसरी और तीसरी दीवारों के बीच जुते हुए खेत, बगीचे और क्या हैं, आवास हैं। और पेस तो ये भी कहता है, डोमिंगो पेस, कि इस पहली परिधि से शहर में प्रवेश करने तक की दूरी बहुत है, जिसमें खेत हैं जहां वे धान उगाते हैं और कई उद्यान हैं और बहुत जल जो दो झीलों से लाया जाता है। इन कथनों की आज के पुरातत्वविदों द्वारा पुष्टि की गई है, जिन्होंने धार्मिक केंद्र और नगरीय केंद्र के बीच एक कृषि क्षेत्र के साक्ष्य खोज निकाले हैं। ये क्षेत्र एक व्यापक नहर प्रणाली के माध्यम से सींचा जाता था दोस्तों, जिसमें तुंगभद्रा से जल जो है वो लाया जाता था। दोस्तों, आपके विचार में कृषि क्षेत्रों को किलेबंद भूभाग में क्यों समाहित किया जाता होगा, है ना? क्योंकि देखिए, कृषि से ही तो सारी संपदा उस समय भी जो है कृषि पर बहुत बड़ी जनसंख्या जो है निर्भर रहती थी, है ना? तो इसलिए इसको इसमें समाहित किया जाता था। अक्सर मध्यकालीन घेराबंदियों का मुख्य उद्देश्य प्रतिपक्ष को खाद्य सामग्री से वंचित करके समर्पण के लिए बाध्य करना होता था। एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है। और ये घेरेबंदियाँ कई महीनों तक के और यहाँ तक कि वर्षों तक चल सकती थी। आमतौर पर शासक ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए किलेबंद क्षेत्रों के भीतर ही विशाल अन्नागारों का निर्माण करवाते थे और विजयनगर के शासकों ने पूरे कृषि भूभाग को बचाने के लिए एक अधिक महंगी तथा व्यापक नीति को अपनाया था। दोस्तों, दूसरी किलेबंदी नगरीय केंद्र के आंतरिक भाग के चारों ओर बनी हुई थी और तीसरी से शासकीय केंद्र को घेरा गया था, जिसमें महत्वपूर्ण इमारतों के प्रत्येक समूह को अपनी ऊंची दीवारों से घेरा गया था। दोस्तों, दुर्ग में प्रवेश के लिए अच्छी तरह सुरक्षित प्रवेश द्वार थे जो शहर को मुख्य सड़कों से जोड़ते थे और प्रवेश द्वार विशिष्ट स्थापत्य के नमूने थे जो अक्सर उन संरचनाओं को परिभाषित करते थे जिनमें प्रवेश को वे नियंत्रित करते थे। किलेबंद बस्ती में जाने के लिए बने प्रवेश द्वार पर बनी मेहराब और साथ ही द्वार के ऊपर बनी गुंबद तुर्की सुल्तानों द्वारा प्रवर्तित स्थापत्य के चारित्रिक तत्व उस समय जो है माने जाते थे। इसके साथ ही दोस्तों, कला इतिहासकार इस शैली को इंडो इस्लामिक यानी हिंद इस्लामी कहते हैं, क्योंकि इसका जो विकास है वो विभिन्न क्षेत्रों की स्थानीय स्थापत्य की परंपराओं के साथ संपर्क से होता है। पुरातत्वविदों ने शहर के अंदर की तथा वहां से बाहर जाने वाली सड़कों का अध्ययन किया है। इनकी पहचान प्रवेश द्वारों से होकर जाने वाले रास्तों के अनुरेखण और फर्श वाली सड़कों की खोजों से की गई है। सड़कें जो है ना दोस्तों, वो सामान्य रूप से पहाड़ी भूभाग से बचकर घाटियों से होकर इधर उधर घूमती थी और सबसे इम्पॉर्टेंट सड़क जो थी वो उसमें से ऐसे कई मंदिर के प्रवेश द्वारों से आगे बढ़ी हुई थी और इनके दोनों और क्या थे, निसंदेह क्या होंगे, बाजार, है ना। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों शहरी केंद्र की। तो समझिए, शहरी केंद्र की ओर जाने वाली जो सड़कें हैं ना, अगर इनकी हम बात करें तो जो सामान्य लोगों के आवास हैं उनके अपेक्षाकृत कम पुरातात्विक साक्ष्य जो हैं वो यहाँ से प्राप्त होते हैं। जो पुरातत्वविद इतिहासकार हैं उन्होंने कुछ जगहों में शहरी केंद्र की अगर हम बात करें तो उसका जो उत्तर पूर्वी कहना है वो भी इसमें शामिल किया है और परिष्कृत चीनी मिट्टी यहाँ पर पाई है। इनका ये सुझाव है कि हो सकता है कि इन स्थानों में अमीर व्यापारी उस समय रहा करते हों। दोस्तों, मुस्लिम रिहायशी मोहल्ला भी यहाँ पर जो है वो था और यहाँ स्थित मकबरों और मस्जिदों के विशिष्ट कार्य देखने को मिलते हैं। फिर भी उनका स्थापत्य हम्पी में मिले मंदिरों के मंडपों के स्थापत्य से मिलता जुलता है। दोस्तों, सामान्य लोगों के जो आवास थे ना, जो अब अस्तित्व में बिल्कुल नहीं है, इनका सोलहवीं शताब्दी का पुर्तगाली यात्री बारबोसा कुछ इस प्रकार से वर्णन करता है कि लोगों के अन्य आवास छप्पर के हैं पर फिर भी सुदृढ़ हैं और व्यवसाय के आधार पर कई खुले स्थानों वाली लंबी गलियों में व्यवस्थित हैं। दोस्तों, अब समझिएगा, क्षेत्र सर्वेक्षण इंगित करते हैं, क्या बताते हैं हमें, क्या इशारा करते हैं कि ये जो पूरा क्षेत्र था ना, यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे मंदिर थे और ऐसे स्थान थे जहाँ पे पूजा पाठ ये सब की जाती थी, जहाँ पे अलग-अलग प्रकार के संप्रदाय के लोग, जिनको आप कह लीजिए कि अलग-अलग समुदाय द्वारा जो उस समय संरक्षित थे, उनके प्रचलन की ओर ये सब चीज़ें इशारा करती हैं। दोस्तों, इसके अलावा जो किया गया सर्वेक्षण है वो हमें ये भी बताता है कि जो कुएँ थे, बरसात के पानी वाले जलाशय और साथ ही जो मंदिर थे ना, उनके जलाशय सामान्य नगर, संभवतः मान लीजिए कि सामान्य नगर निवासियों के लिए पानी के स्रोत का उस समय कार्य किया करते थे। साथ ही साथ आप ये चित्र देखते चलिए, उत्खनित पटरी का एक भाग है, ये चीनी मिट्टी के बर्तनों के कुछ टुकड़े मिले हैं, है ना, ठीक है।
अब बात करते हैं राजकीय केंद्र की। दोस्तों, राजकीय केंद्र जो है ये बस्ती के दक्षिण पश्चिम भाग में उस समय स्थित था। हालांकि इसे राजकीय केंद्र की संज्ञा दी गई है दोस्तों, पर इसमें ना साठ से भी ज़्यादा मंदिर सम्मिलित थे। स्पष्ट रूप से मंदिरों संप्रदायों को ये प्रश्रय देना शासकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। इन देवस्थलों में प्रतिष्ठित देवी देवताओं से संबंध के माध्यम से अपनी सत्ता को स्थापित करने और वैधता प्रदान करने का प्रयास ये इस समय कर रहे थे। लगभग तीस संरचनाओं की पहचान महलों के रूप में दोस्तों की गई थी की गई है और ये अपेक्षाकृत बड़ी संरचनाएं हैं जो आनुष्ठानिक कार्यों से संबद्ध नहीं होती थी। दोस्तों, ये जो संरचनाएं हैं ना, ये मंदिरों के बीच एक इनमें अंतर था और वो ये कि मंदिर पूरी तरह से राजगिरी से निर्मित थे, जबकि धर्मेतर भवनों की अधिरचना विकारी वस्तुओं से उस समय बनाई गई थी। अब यहाँ पे देखिए एक बात, एक बॉक्स में जानकारी दी गई है, विजय का एक, एक भवन, सभा मंडप और महानवमी डिब्बा जैसे पेश संयुक्त रूप से विजय का भवन की संज्ञा देता है दोस्तों इसे। और इसके विषय में लिखता है कि इन संरचनाओं में एक के ऊपर एक दो मंच हैं, सुंदरता से चित्रित है। ऊपरी मंच पर इस विजय के भवन में राजा को, राजा ने कपड़े से बना एक कमरा बनवाया है, जहां मूर्ति का एक पूजा स्थल है और एक अन्य में बीच में एक चबूतरा रखा हुआ है जिस पर राज्य का सिंहासन खड़ा हुआ है। अब समझिए, बात करते हैं महानवमी डिब्बा की। इसका अर्थ क्या होता होगा अभी आप समझ जाएंगे। दोस्तों, इस क्षेत्र की कुछ अधिक विशिष्ट संरचनाओं का नामकरण जो है ना, यानी जो उनका नाम रखा गया है वो भवनों के आकार और साथ ही उनके कार्यों के आधार पर किया गया है। दोस्तों, राजा का भवन नामक जो संरचना है ना, वो सबसे एक विशाल है, लेकिन इसके राजकीय आवास होने का कोई निश्चित साक्ष्य नहीं मिला है। इसके दो सबसे प्रभावशाली मंच है दोस्तों, जिन्हें सामान्यतः सभा मंडप और महानवमी डिब्बा कहा जाता है। ठीक है, सभा मंडप को। पूरा क्षेत्र ऊंची दोहरी दीवारों से घिरा है दोस्तों, और इनके बीच में एक गली है और सभा मंडप मंडप जो है वो ऊंचा मंच है, जिसमें पास पास और निश्चित दूरी पर लकड़ी के स्तंभों के लिए छेद बने हुए हैं। इसमें दूसरी मंजिल जो इन स्तंभों पर टिकी थी तक जाने के लिए सीढ़ी बनी हुई थी। स्तंभों के एक दूसरे से बहुत पास पास होने में बहुत कम खुला स्थान जो है वो बचता होगा और इसलिए स्पष्ट नहीं है कि यह मंडप किस प्रयोजन के लिए बनाया गया था। दोस्तों, शहर के सबसे ऊंचे स्थानों में से एक पर स्थित महानवमी डिब्बा एक विशालकाय मंच है जो लगभग ग्यारह हज़ार वर्ग फीट के आधार से चालीस फीट की ऊंचाई तक जाता है और ऐसे साक्ष्य भी मिले हैं जिनसे ये पता चलता है कि इस पर एक लकड़ी की संरचना बनी थी दोस्तों। और ये जो मंच है ना, इसका आधार उभारदार उत्कीर्णन से पटा पड़ा था। अब इस संरचना से जुड़े अनुष्ठान संभवतः सितंबर और अक्टूबर के शरद मासों में मनाए जाने वाले दस दिन के हिंदू त्यौहार है, जिसे दशहरा उत्तर भारत में कहा जाता है, दुर्गा पूजा बंगाल में कहा जाता है और नवरात्रि या महानवमी जिसे प्रायद्वीपीय भारत में इस नाम से जाना जाता है। और महानवमी जो है इसका शाब्दिक अर्थ है महान नव दिवस इसके अवसर पर निष्पादित किए जाते थे और इस अवसर पर विजयनगर शासक अपने रुतबे, ताकत और अधिराज्य का प्रदर्शन करते थे। दोस्तों, ये जो अवसर है ना, इस पर होने वाले धर्म अनुष्ठानों में क्या होता था, मूर्ति की पूजा, राज्य के अश्व की पूजा यानी घोड़े की, और भैंसों और अन्य जानवरों की बलि इसमें सम्मिलित थी। नृत्य होते थे, कुश्तियाँ लड़ी जाती थी, कुश्ती प्रतिस्पर्धा और साज लगे घोड़ों, हाथियों और रथों और सैनिकों की शोभा यात्रा, साथ ही प्रमुख नायकों और अधीनस्थ राजाओं द्वारा राजा और उसके अतिथियों को दी जाने वाली औपचारिक भेंट इस अवसर के प्रमुख आकर्षण थे। सोचिए कितना सुंदर और मनमोहक नज़ारा होता होगा। इन उत्सवों के गहन सांकेतिक अर्थ थे दोस्तों। त्यौहार के अंतिम दिन राजा अपनी तथा अपने नायकों की सेना का खुले मैदान में आयोजित भव्य समारोह में निरीक्षण करता था और इस अवसर पर नायक राजा के लिए बड़ी मात्रा में भेंट और साथ ही नियत कर भी लाया करते थे। क्या महानवमी डिब्बा जो आज अस्तित्व में है वह इस विस्तृत अनुष्ठान का केंद्र था? दोस्तों, विद्वानों का तो ऐसा मानना है कि संरचना के चारों ओर ना, चारों ओर का जो स्थान है वो सशस्त्र आदमियों, औरतों और बड़ी संख्या में जानवरों की शोभा यात्रा के लिए पर्याप्त बिल्कुल नहीं था और राजकीय केंद्र में स्थित कई और संरचनाओं की तरह यह भी एक पहेली ही बना हुआ है। फिर है राजकीय केंद्र में स्थित अन्य भवन। दोस्तों, राजकीय केंद्र से तात्पर्य समझ रहे हैं ना, इसके सबसे सुंदर भवनों में अगर बात करें तो एक कमल महल है, यानी लोटस महल है, जिसका ये नामकरण जो है ना किसने किया, 19वीं शताब्दी के एक अंग्रेज यात्री ने किया था। दोस्तों, ये जो नाम है ना ये निश्चित रूप से रोमांचक है, लेकिन इतिहासकार इसके बारे में निश्चित नहीं है कि यह भवन किस कार्य के लिए बना था। एक सुझाव ऐसा भी है जो मैकेंजी द्वारा बनाए गए मानचित्र से मिलता है कि यह कि एक पार-, परिषदीय सदन था जहां राजा अपने परामर्शदाताओं से मिलता था। अब आपको ये बात तो खबर ही होगी कि जो मैकेंजी है उसने ये पुरोहितों के आधार पर दिए गए वर्णन से उसमें जो है एकत्रीकरण किया था चीज़ों तथ्यों का। हालांकि दोस्तों अधिकांश मंदिर धार्मिक केंद्र में स्थित थे, लेकिन राजकीय केंद्र में भी कई थे। इनमें से एक अत्यंत दर्शनीय को हजार राम मंदिर कहा जाता था। दोस्तों, संभवतः इसका प्रयोग केवल राजा और उनके परिवार द्वारा ही किया जाता था। बीच के देवस्थल की मूर्तियां अब नहीं हैं, लेकिन दीवारों पर बनाए गए पटल मूर्तियां सुरक्षित है और उनमें मंदिर की आंतरिक दीवारों पर उत्कीर्णित रामायण के लिए गए कुछ दृश्यांश भी सम्मिलित हैं। शहर पर आक्रमण हुआ, इसके बाद विजयनगर की कई संरचनाएं दोस्तों विनष्ट हो गई थी, पर नायकों ने महलनुमा संरचनाओं के निर्माण की परंपरा को जारी रखा और इनमें से कई भवन जो है वो आज भी अस्तित्व में हैं। ठीक है, अब बात करते हैं धार्मिक केंद्र की। सबसे पहले है राजधानी का चयन। तो दोस्तों देखिए, तुंगभद्रा नदी का जो तट है, इसमें जो शहर लगा हुआ है, इसकी चट्टानी उत्तरी भाग और ध्यान अगर हम केंद्रित करते हैं तो हमें पता चलता है कि स्थानीय मान्यताओं के अनुसार ये पहाड़ियाँ रामायण में उल्लिखित बाली और सुग्रीव के वानर राज्य की रक्षा करती थी। दोस्तों अन्य मान्यताओं की अगर बात करें तो उसके अनुसार हमें यह भी जानकारी मिलती है कि जो स्थानीय मातृदेवी पंपा देवी है ना, जिनके नाम पर क्षेत्र का नाम हम्पी रखा गया था, इन पहाड़ियों में विरूपाक्ष जो राज्य के संरक्षक देवता तथा शिव का एक रूप माने जाते हैं, आपको बता दूं एक राजा का नाम भी विरूपाक्ष था यहाँ पे, इससे विवाह के लिए तप किया था। दोस्तों आज तक यह विवाह विरूपाक्ष मंदिर में हर वर्ष धूमधाम से आयोजित किया जाता है और इन पहाड़ियों में विजयनगर साम्राज्य के पूर्वकालिक जैन मंदिर भी मिले हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो यह क्षेत्र कई धार्मिक मान्यताओं से जुड़ा हुआ था, ये आप समझ रहे होंगे, है ना। दोस्तों हमें ये भी बताया है कि इस क्षेत्र में ना मंदिर निर्माण का एक लंबा इतिहास रहा है, जो कि पल्लव वंश, चालुक्य वंश, होयसाल और चोल वंशों तक के जाता है। मैं आपको बता दूं कि जनरली ना आमतौर पर जो शासक थे ना वो अपने आप को ईश्वर से जोड़ने के लिए आप कह लीजिए मंदिर निर्माण को प्रोत्साहन देते थे। अक्सर देवता को व्यक्त अथवा अव्यक्त रूप से राजा से जोड़ा जाता था। मंदिर जो है वो शिक्षा के केंद्रों के रूप में भी कार्य करते थे। दोस्तों शासक और अन्य लोग मंदिर के रखरखाव के लिए भूमि या अन्य संपदा दान में देते थे। इसीलिए मंदिर महत्वपूर्ण धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक या आर्थिक केंद्रों के रूप में विकसित हुए। दोस्तों शासकों के दृष्टिकोण से मंदिरों का निर्माण, मरम्मत, रखरखाव अपनी सत्ता, संपत्ति, निष्ठा के लिए समर्थन और मान्यता के महत्वपूर्ण माध्यम थे, आप कह लीजिए। ये बिल्कुल संभव है कि विजयनगर के स्थान का चयन यहाँ विरूपाक्ष तथा पंपा देवी के मंदिरों के अस्तित्व से प्रेरित था दोस्तों, और यहाँ तक कि विजयनगर के शासक भगवान विरूपाक्ष की ओर इससे शासन करने का दावा करते थे। सभी राजकीय आदेशों पर सामान्य रूप से कन्नड़ लिपि में श्री विरूपाक्ष शब्द अंकित होता था। दोस्तों शासक देवताओं से अपने गहन संबंधों के संकेतक के रूप में विरुद्ध यानी हिंदू सूरत राणा का प्रयोग भी करते थे। यह अरबी भाषा के एक शब्द सुल्तान, जिसका अर्थ होता है राजा, का संस्कृत अनुवाद था और शाब्दिक रूप में इसका अर्थ था हिंदू सुल्तान। दोस्तों विजयनगर के शासकों ने ना पूर्वकालिक परंपराओं को अपनाया और नवीनता लेकर के वो आए, उन्हें आगे विकसित भी किया। अब राजकीय प्रतिकृति मूर्तियां मंदिरों में प्रदर्शित की जाने लगी और राजा की मंदिरों की यात्राओं को महत्वपूर्ण राजकीय अवसर माना जाने लगा, जिन पर साम्राज्य के महत्वपूर्ण नायक भी उसके साथ जो है जाते थे। अब बात करते हैं गोपुरम और मंडप की। इस चित्र को देखिए, आकाश से लिया गया विरूपाक्ष मंदिर का एक ये दृश्य है। इसमें बताया है दोस्तों कि मंदिर स्थापत्य के संदर्भ में ना इस समय तक कई नए तत्व जो है वो प्रकाश में आ जाते हैं। इनमें क्या है, विशाल स्तर पर बनाई गई संरचनाएं हैं जो राजकीय सत्ता का प्रतीक हैं, वो शामिल हैं। और दोस्तों इनका सबसे अच्छा उदाहरण जो है ना वो राय गोपुरम या राजकीय प्रवेश द्वार है, जो अक्सर केंद्रीय देवालयों की मीनारों को बौना प्रतीत कराते थे और लंबी दूरी से ही जो है आप देखेंगे कि मंदिर के होने का संकेत देते थे। इस चित्र को ध्यान से देखिए। ये दोस्तों संभवतः शासकों की ताकत की याद भी दिलाते थे, जो इतनी ऊंची मीनारों के निर्माण के लिए आवश्यक साधन, तकनीक और कौशल जुटाने में उस समय दोस्तों सक्षम थे, है ना। अन्य विशिष्ट अभिलक्षणों में दोस्तों मंडप और लंबे स्तंभों वाले गलियारे, जो अक्सर मंदिर परिसर में स्थित देवस्थलों के चारों ओर बने थे, ये इसमें सम्मिलित हैं। और दोस्तों अब हम दो मंदिरों को और सूक्ष्मता से देखते हैं, कौन सा, विरूपाक्ष और विट्ठल मंदिर। दोस्तों, अगर बात करें विरूपाक्ष मंदिर की तो इसका निर्माण कई शताब्दियों में हुआ था और हालांकि अभिलेखों से तो ये भी पता चलता है कि सबसे प्राचीन मंदिर नवीं दसवीं शताब्दियों का ये था और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के बाद इसे कहीं अधिक बड़ा किया गया था। दोस्तों, मुख्य मंदिर के सामने ना बना मंडप कृष्णदेव राय ने अपने राज्यारोहण के उपलक्ष्य में बनवाया था और इसे सूक्ष्मता से उत्कीर्णित स्तंभों से सजाया गया था। पूर्वी गोपुरम के निर्माण का श्रेय जो है ये भी उसे ही दिया जाता है। और इन परिवर्धनों का अर्थ तो दोस्तों यह था क्या कि केंद्रीय देवालय पूरे परिसर के एक छोटे भाग तक सीमित रह गया था, है ना। दोस्तों, मंदिर के जो सभागार थे ना, उनका प्रयोग अलग-अलग प्रकार के कार्यों के लिए होता था। इनमें से कुछ काम तो ऐसे भी थे जिनमें देवताओं की मूर्तियां का संगीत, मूर्तियां संगीत, नृत्य और नाटकों के विशेष कार्यक्रमों को देखने के लिए यहाँ पे रखी जाती थी। अन्य सभागारों का प्रयोग किस लिए किया जाता था? देवी देवताओं का विवाह के उत्सव पर आनंद मनाने और कुछ अन्य का प्रयोग देवी देवताओं को झूला झुलाने के लिए होता था। दोस्तों, ये वो अवसर थे जिन पर विशिष्ट मूर्तियों का प्रयोग होता था और छोटे केंद्रीय देवालयों में स्थापित मूर्तियों से ये भिन्न होती थी, यानी अलग होती थी। और दूसरे देवस्थल के बारे में हमें ये बताया है विट्ठल मंदिर। अभी हमने विरूपाक्ष की बात की, ये भी रोचक है। यहाँ के प्रमुख देवता विट्ठल थे, जो सामान्य रूप से महाराष्ट्र में पूजे जाने वाले विष्णु भगवान के जो हैं एक रूप हैं। और इस देवता की पूजा को कर्नाटक में आरंभ करना उन माध्यमों का एक प्रतीक है दोस्तों, जिनमें एक साम्राज्यिक संस्कृति के निर्माण के लिए विजयनगर के शासकों ने अलग-अलग परंपराओं को आत्मसात किया था। अन्य मंदिरों की तरह ही इस मंदिर में भी कई सभागार और रथ के आकार का एक अनूठा मंदिर भी है दोस्तों। मंदिर परिसरों की एक चारित्रिक विशेषता रथ गलियां हैं, जो मंदिर के गोपुरम से सीधी रेखा में जाती हैं। और दोस्तों, इन गलियों का फर्श पत्थर के टुकड़ों से बनाया गया था और इनके दोनों ओर स्तंभ वाले मंडप थे, जिनमें व्यापारी अपनी दुकानें लगाया करते थे। दोस्तों, जिस प्रकार नायकों ने ना किलेबंदी की परंपराओं को जारी रखा और अधिक व्यापक बनाया, ठीक वैसा ही उन्होंने मंदिर निर्माण की परंपराओं के संदर्भ में भी किया था। यहाँ तक कि कुछ सबसे दर्शनीय गोपुरमों का निर्माण भी स्थानीय नायकों के द्वारा किया गया था। अब बात करते हैं महलों, मंदिरों और बाजारों के अंकन की, तो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। दोस्तों, अभी तक हमने क्या किया, विजयनगर के विषय में जानकारी के भंडार का विश्लेषण किया है ना, फोटोग्राफ्स कह लीजिए, नक्शे, मैप्स कह लीजिए, संरचनाओं के खड़े रेखाचित्र या मूर्तियां, है ना। अब ये सब कैसे खोजा गया, ये भी एक प्रश्न है दोस्तों। मैकेंजी का मैकेंजी के बारे में हमने शुरुआत नहीं पढ़ा था, उसके द्वारा किए गए जो आरंभिक सर्वेक्षण थे शुरुआती, उसके बाद जो यात्रा वृत्तांत थे और अभिलेख थे उनसे जानकारियाँ मिली, उनको एक साथ जोड़ा गया, अलग अलग भाषाओं में जो लिखे थे आपको मैंने बताया था। बीसवीं शताब्दी में इस स्थान का संरक्षण भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण तथा कर्नाटक पुरातात्विक एवं संग्रहालय विभाग द्वारा किया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों हम्पी को राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में मान्यता मिली। तदुपरांत उसके बाद उन्नीस सौ अस्सी के दशक में उसकी शुरुआत में क्या हुआ, अलग अलग प्रकार के अभिलेखन प्रयोग से व्यापक और गहन सर्वेक्षणों के माध्यम से विजयनगर जो है इससे मिले भौतिक अवशेषों के सूक्ष्मता से प्रलेखन की एक महत्वपूर्ण परियोजना का शुभारंभ किया गया।
और लगभग 20 वर्षों के काल में पूरे विश्व के दर्जनों विद्वानों ने इस जानकारी को इकट्ठा और संरक्षित करने का कार्य किया। दोस्तों, ये विशद प्रक्रिया के सिर्फ एक हिस्से को बारीकी से देखते हैं। यह है मानचित्र निर्माण। इसका पहला चरण तो दोस्तों ये था कि संपूर्ण क्षेत्र को 25 वर्गाकार भागों में बांटा गया और हर वर्ग को क्या किया गया, वर्णमाला का कोई भी एक अक्षर इससे इंगित किया गया। फिर क्या किया गया, ये जो छोटे-छोटे वर्ग बढ़ गए थे ना, इनको फिर से और भी छोटे वर्गों के समूह में बांटा गया। लेकिन इतना ही काफ़ी नहीं था दोस्तों, आगे फिर छोटे वर्गों को और छोटी इकाइयों में बांटा गया। जैसा कि आपको अभी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये गहन सर्वेक्षण बहुत ही परिश्रमों से किए गए थे और इनसे हजारों संरचनाओं के अंशों, छोटे-छोटे देवस्थलों और आवासों से लेकर विशाल मंदिरों तक को पुनः उजागर किया गया, उनका प्रलेखन भी किया गया। इन सब के कारण दोस्तों सड़कों, रास्तों, बाजारों आदि के अवशेषों को फिर से प्राप्त किया जा सका है और ये सभी की स्थिति की पहचान स्तंभ आधारों और मंचों के माध्यम से की गई है। एक समय जो बाजार जीवन थे उनका बस अब यही कुछ जानकारी जो है उनकी बची हुई है। दोस्तों John M Fritz, George Michel तथा एम एस नागराज राव, जिन्होंने इस स्थान पर वर्षों तक के कार्य किया है ना, इनने जो लिखा है वह याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है। क्या लिखा है कि विजयनगर के स्मारकों के अपने अध्ययन में हमें न, नष्ट हो चुकी लकड़ी की वस्तुओं, स्तंभ, टेक यानी ब्रैकेट, धरन, भीतरी छत, लटकते हुए छज्जों के अंदरूनी भाग और मीनारों की एक पूरी श्रेणी की कल्पना जो है वो करनी पड़ती है, जो प्लास्टर से सजाए और संभवतः चटकीले रंगों से चित्रित थे। दोस्तों यहाँ पर जानकारी ये भी है कि लकड़ी, हालांकि जो लकड़ी की संरचना है वो अब नहीं है और केवल पत्थर की संरचनाएं अभी अस्तित्व में है। यात्रियों के द्वारा पीछे छोड़े गए जो विवरण है उस समय के स्पंदन से पूर्ण जीवन के कुछ आयामों को पुनर्निर्मित करने में ये सहायक होते हैं। बाजार के बारे में एक जानकारी दी है। डोमिंगो पेस ने बाजार का एक सजीव विवरण किया है, मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। पेस ने लिखा है, आगे जाने पर एक चौड़ी और सुंदर गली पाते हैं। इस गली में कई व्यापारी रहते हैं और वहाँ आप सभी प्रकार के माणिक्य और हीरे और पन्ने और मोती और छोटे मोती और वस्त्र और पृथ्वी पर होने वाली हर वस्तु जिसे आप खरीदना चाहेंगे वो आप पाएंगे। फिर हर शाम को आप एक मेला देख सकते हैं जहाँ से कई सामान्य घोड़े और आ, टट्टू और कई तुरंज और नींबू और संतरे और अंगूर और उद्यान में उगने वाली हर प्रकार की वस्तुएं और लकड़ी मिलती है। इस गली में आप हर वस्तु पा सकते हैं और सामान्य रूप से वह शहर का वर्णन विश्व के सबसे अच्छे संभरण वाले शहर के रूप में करता है दोस्तों, जहां बाजार चावल, गेहूं, अनाज, भारतीय मकई और कुछ मात्रा में जौ तथा सेम, मूंग, दालें, काला चना जैसे खाद्य पदार्थों से भरे रहते थे, जो सभी रास्ते सभी सस्ते दामों पर और प्रचुर मात्रा में उपलब्ध रहते थे। दोस्तों फरनाओ नूनिस के अनुसार विजयनगर के बाजार प्रचुर मात्रा में फलों, अंगूरों और संतरों, नींबू, अनार, कटहल तथा आम से भरे रहते थे और अभी सभी जो हैं बहुत सस्ते। बाज़ारों में मांस भी बड़ी मात्रा में बिकता था। नूनीज उल्लेख करता है कि भेड़, बकरी का मांस, सुअर, मृगमांस, तीतर मांस, खरगोश, कबूतर, बटेर, सभी प्रकार के पक्षी, चिड़िया, चूहे तथा बिल्लियाँ और छिपकलियाँ बिसनग यानी विजयनगर के बाज़ारों में बिकती थी।
अब बात करते हैं उत्तरों की खोज में प्रश्न। दोस्तों, सुरक्षित भवन हमें ना उन तरीकों के विषय में तो बताते हैं जिनसे स्थानों को व्यवस्थित किया गया था, है ना, और उन्हें प्रयोग में लाया गया था। दोस्तों, ये हमें ये भी बताते हैं क्या कि कौन-कौन सी वस्तुएं हैं, टेक्निक्स है, तकनीक है जिनसे उसका निर्माण किया गया, उनका निर्माण किया गया और कैसे किया गया। उदाहरण के लिए किसी शहर की किलेबंदी के अध्ययन से हम जो है ना उसकी प्रतिरक्षण आवश्यकताओं और सामरिक तैयारी को समझ सकते हैं। यदि हम उनकी अन्य स्थानों के भवनों से तुलना करें तो भवन जो है वो हमें विचारों के फैलाव और सांस्कृतिक प्रभावों के बारे में भी बताते हैं, है ना, और वे उन विचारों को जाहिर भी करते हैं जो निर्माणकर्ता या प्रश्रयदाता व्यक्त करना चाहते थे। वे अक्सर दोस्तों ऐसे चिन्हों से परिपूर्ण रहते हैं जो उनके सांस्कृतिक संदर्भ का परिणाम, परिणाम होते हैं। हमें इन्हें समझ, हम इन्हें, इन्हें जो है हम समझ सकते हैं जब हम अन्य स्रोतों जैसे साहित्य, अभिलेखों और लोक प्रचलित परंपराओं से मिली जानकारी से को जो है संयोजित करते हैं। अब दोस्तों, स्थापत्य तत्वों के परीक्षण हमें ये बिल्कुल नहीं बताते कि सामान्य पुरुष, महिलाएं और बच्चे जो शहर और उसके आसपास के क्षेत्र में रहने वाली जनसंख्या का एक बड़ा भाग थे, इन प्रभावशाली भवनों के विषय में क्या सोचते थे, है ना। क्या उनकी शाही केंद्र या धार्मिक केंद्र के किसी भाग में पहुंच हो सकती थी? क्या वे मूर्ति के सामने से तेजी से निकल जाते अथवा देखने के लिए रुकते, सोचते और उसके जटिल प्रतीक चित्रण को समझने का प्रयास करते? और वे लोग जिन्होंने इन विशाल निर्माण परियोजनाओं पर कार्य किया था, इन उद्यमों के विषय में क्या सोचते थे जिसके लिए उन्होंने अपना श्रम दान दिया था? ये सब जानकारी हमें नहीं है दोस्तों। अब देखिए कृष्णदेव राय के बारे में एक जानकारी यहाँ पे क्या बताई है। परिदृश्य की कुछ समस्याओं को पुनः याद करने के लिए तमिलनाडु में चिदम्बरम के मंदिर के गोपुरम में रखी कृष्णदेव राय की सुंदर प्रतिमा को आप देख सकते हैं। स्वाभाविक है कि शासक इसी रूप में अपने आप को प्रस्तुत करना चाहता था और पेस राजा का वर्णन कुछ इस प्रकार करता है कि मझला कद, गोरा रंग, अच्छी काठी, कुछ मोटा, राजा के चेहरे पर चेचक के दाग हैं, आप देख सकते हैं। दोस्तों, हालांकि क्या निर्माण करना है, स्थान, कौन सा माल प्रयोग करना है और किस शैली का अनुसरण करना है, ये सभी निर्णय शासक लेते थे। पर इतने विशाल उद्यमों के लिए आवश्यक विशिष्ट ज्ञान किसके पास था? भवनों के नक्शे कौन बनाता था? राजगीर पत्थर काटने वाले मूर्तिकार जो वास्तविक निर्माण कार्य करते थे, कहाँ से आते थे? क्या उन्हें युद्ध के दौरान पड़ोसी क्षेत्रों से बंदी बनाया जाता था? उन्हें किस प्रकार के वेतन मिलते थे? निर्माण गतिविधियों का अधीक्षण कौन करता था? निर्माण के लिए कच्चा माल कैसे और कहाँ से लाया जाता था? ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिनके उत्तर हम भवनों या उनके अवशेषों को देखने मात्र से नहीं देख सकते। संभवतः अन्य स्रोतों के प्रयोग से जारी शोध कुछ और संकेत हमें जो है वो दे सके। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको जो है ये अध्याय पूरी तरह से अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने कोशिश की है कि आपको और भी थोड़ी बहुत जानकारी दे सकूं इस अध्याय के बीच में, जो इस पाठ्यपुस्तक में तो नहीं थी, लेकिन ज़रूरी था आपको बताना, वो मैंने कोशिश की है बीच में, आप जानते ही हैं, है ना। और जल्दी हमारी मुलाकात होगी अगले वीडियो में, और आप जो हैं इस वीडियो की लिंक को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी जल्दी आपसे मुलाकात होगी दोस्तों अगले वीडियो में, अगले अध्याय, अगले विषय के साथ में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।